नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा गोल्ड सॉवरेन बॉन्ड के बारे में। पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि ये फिजिकल गोल्ड लेने से ज़्यादा यूज़फुल क्यों है कि आप पेपर गोल्ड बॉन्ड लें। दूसरा, मैं आपको online बताऊंगा कि किस तरीके से आप purchase कर सकते हैं और ये जो गोल्ड बॉन्ड है ये डीमैट फॉर्म में आपके डीमैट अकाउंट में किस तरीके से देखेंगे वो मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। आप मेरा वीडियो देखिए। आज की डेट में सबसे बेस्ट ऑप्शन है गोल्ड। अब गोल्ड सबसे बेस्ट ऑप्शन क्यों है? क्योंकि इसका रिटर्न बहुत अच्छा है। अगर मान के चलिए पिछले चार से पाँच साल की बात कर लूँ, गोल्ड अट्ठाईस हज़ार रुपये से लेके पैंतालीस हज़ार तक पहुँच गया है। आज से बीस साल पहले गोल्ड की रेट सिर्फ छः हज़ार रुपये प्रति आउंस थी। मतलब गोल्ड एक तो बहुत, यानी कि हम जो हिंदू धर्म या हमारे भारतीय संस्कृति में गोल्ड रखना एक रीति रिवाज बन गया है। मतलब गोल्ड अगर आपके पास है तो एसेट्स है आपके पास, तो आप क्यों ना गोल्ड बॉन्ड खरीदें। अब मैं आपको एक कंपैरिजन बताऊंगा कि क्यों फिजिकल गोल्ड से ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है गोल्ड बॉन्ड रखना। अब हम शुरू से बात करते हैं। सबसे पहले हम परचेजिंग की बात कर लेते हैं कि मान के चलिए आप फिजिकल गोल्ड लेने जाते हैं और नॉर्मल गोल्ड बॉन्ड लेने जाते हैं। अगर आप फिजिकल गोल्ड बॉन्ड गोल्ड लेने जाते हैं तो आप किसी अच्छी दुकान पर जाएंगे और अच्छी दुकान वाला आपसे कुछ ना कुछ प्रीमियम अमाउंट ज़रूर लेगा जो गोल्ड की जो रेट चल रही है उस पर, जबकि गोल्ड बॉन्ड आपको मार्केट प्राइस में मिल जाएगा। अब बात करते हैं सेलिंग की। अगर आप सेल करने जाएं तो क्या होता है, मान के चलिए अगर आप गोल्ड अगर फिजिकल गोल्ड सेल करने जाएंगे तो जो मार्केट प्राइस है उससे कम में आपका सेल होगा, जबकि gold bond paper में जो मार्केट प्राइस है उसी रेट पर आपका बॉन्ड सेल हो जाएगा। अब बात करते हैं फिक्स इनकम की, एक्स्ट्रा इनकम। जो फिजिकल गोल्ड है उसकी अगर वैल्यू बढ़ी तो ही आपको पैसा मिलेगा, जबकि गोल्ड बॉन्ड में गवर्नमेंट आर बी आई आपको two point five percent extra पैसा देती है हर साल, जो कि आपको हाफ ईयरली दौर के दौरान मिलता है। अब बात आती है प्योरिटी की। अगर आप गोल्ड बॉन्ड पेपर लेके बैठे हैं तो आपको प्योरिटी की चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन अगर आप फिजिकल गोल्ड लेने जाते हैं तो आपको ये चिंता रहेगी कि सुनार ने मुझे ओरिजिनल दिया या नहीं दिया, कितना परसेंट उसके अंदर मिलावट है, तो उस सब चीज़ों का हेडेक भी नहीं रहता इसके अंदर। अब बात आती है चोरी चकारी की। अगर अब मैं बात करूं गोल्ड बॉन्ड आपके चोरी हो ही नहीं सकते, क्योंकि वो तो आपके डीमैट अकाउंट में डीमैट फॉर्म में है, जबकि फिजिकल गोल्ड आपके लिए हमेशा एक हेडेक रहेगा कि इसको बैंक लॉकर में रख दिया जाए, सुरक्षित रख दिया जाए, तो इस हेडेक से भी आप बच जाएंगे। अब बात आती है लिक्विडिटी की रिस्क। हाँ, गोल्ड बॉन्ड में आपको पाँच साल का लॉक इन पीरियड है, तो पाँच साल से पहले आप उसको बेच नहीं पाएंगे, लेकिन फिजिकल बॉन्ड गोल्ड आप कभी भी बेच सकते हैं। ये एक बेनिफिट मिलता है आपको फिजिकल गोल्ड में।
अब आती है कैपिटल गेन टैक्स। आपका जो gold bond paper है उस पर आपको किसी भी तरह का कैपिटल गेन टैक्स नहीं देना, जबकि गोल्ड की अगर यदि प्राइस बढ़ी और आपने उसको एसेट्स में शो किया तो आप पर वेल्थ टैक्स का लागू हो जाएगा। अब बात आती है ट्रेड की। मान के चलिए अगर पाँच साल का पीरियड आपका पूरा हो गया है gold bond paper में तो आप उसको शेयर मार्केट में आसानी से बेच सकते हैं। जब और गोल्ड बॉन्ड आप लोकल मार्केट गोल्ड पे गोल्ड जो फिजिकल गोल्ड है उसको आप लोकल मार्केट में बेच सकते हैं। अब बात आती है कि गोल्ड बॉन्ड कब कब खरीदे जा सकते हैं। देखिए रिसेंटली आज उनतीस अभी अभी भी प्रेजेंटली आप खरीद सकते हैं, और जो अगले जो सीरीज़ है वो नवंबर में आएगी, उनतीस नवंबर से तीन दिसंबर, दस दस जनवरी से लेके चौदह जनवरी और अट्ठाईस फरवरी से लेके चार मार्च। आज की डेट में आज है छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, तो अगले तीन दिन तक आप गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हैं। जो प्रेजेंट जो ट्रांच चल रही है, मतलब आप एक एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हैं। जब आप गोल्ड बॉन्ड खरीद लेते हैं और आपका जो भी डीमैट अकाउंट है, जैसे मेरा शेयर खान का डीमैट अकाउंट है, तो डीमैट अकाउंट में इस तरीके से रिफ्लेक्ट होते हैं। मैं आपको live demo भी बताऊंगा कि वो किस तरीके से आपको दिखेगा। आइए मैं आपको live demo दिखाता हूं कि किस तरीके से मैंने गोल्ड बॉन्ड खरीदा और किस तरीके से आप आसानी से खरीद सकते हैं और डीमैट अकाउंट में ये कैसे रिफ्लेक्ट होते हैं। फ्रेंड्स, आपके सामने S B I online S B I खुला हुआ है। आपको ई सर्विसेज में जाना है। जब आप ई सर्विसेज में जाएंगे तो आपको नीचे Sovereign Gold Bond scheme से एक ऑप्शन दिखेगा, आपको उस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन चार ऑप्शन आ जाएंगे। आपको परचेज में जाना है। जब आप परचेज में जाएंगे तो आपको सबसे पहले अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है जिससे आप पेमेंट करना चाहते हैं। टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद आप प्रोसीड की बटन पे बढ़ क्लिक करें। प्रोसीड की बटन पे तब आप क्लिक करेंगे तो सिस्टम अगला पेज खोलेगा, जिसके अंदर आपको ये एंटर करना होगा कि आप कितना तो गोल्ड खरीदना चाहते हैं और किसको नॉमिनी बनाना चाहते हैं। जैसे गोल्ड रेट आज की चल रही है चार हज़ार सात सौ ग्यारह, आज है छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। मैं एक ग्राम गोल्ड खरीदना चाहता हूं। मैं नॉमिनी में Murari Garg को बना देता हूं। यहाँ पर नॉमिनी से क्या रिलेशन है वो डालना है। फिर डेट ऑफ बर्थ मुझे एंटर करनी है। इसके बाद मुझे नीचे आप देख सकते हैं डीमैट अकाउंट की डिटेल डालनी है। अगर मेरा एन एस डी एल में है तो मैं एन एस डी एल डालूंगा, सी एच डी एल है तो मैं सी डी एस एल डालूंगा। चूँकि मेरा अकाउंट एन एस डी एल है तो मैं सबसे पहले उसकी डी पी I D डाल देता हूँ, क्लाइंट I D डाल देता हूँ। अगर ये आपको पता नहीं है तो आपका जहाँ भी डीमैट अकाउंट है आप अपने रिलेशनशिप मैनेजर से पूछ सकते हैं, वो आपको बता देगा। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद मुझे यहाँ पर सबमिट की बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट की बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा तो अगली स्क्रीन पे मुझे कंफर्मेशन देना पड़ेगा कि मेरा कंफर्मेशन की क्या क्या मैंने डिटेल एंटर करी है और किस तरह की कंफर्मेशन है। अगर मैं उन सब चीज़ों से सेटिस्फाई हूँ, कोई गलती नहीं कर रखी, तो मैं सबमिट की बटन पे क्लिक कर दूंगा। सबमिट की बटन पे क्लिक करने के बाद मेरे पास एक ओ टी पी आएगा मोबाइल पर ट्रांजैक्शन के लिए, मुझे वो ओ टी पी यहाँ पर एंटर करना है।
जब मैं ओ टी पी एंटर कर एंटर करने के बाद कंफर्मेशन की बटन पे क्लिक करूंगा तो मेरे सामने मैसेज आ जाएगा कि इतना पैसा मेरे अकाउंट से डेबिट हो चुका है। मेरी ऑर्डर ऑर्डर आईडी आ जाएगी, रेफरेंस नंबर आ जाएगा, जो कि मैं भविष्य के लिए संभाल के रख सकता हूँ। अब मैं चाहूँ तो मैं इंक्वायरी कर सकता हूँ, मेरा जो ट्रांजैक्शन हुआ है उसकी इंक्वायरी। आप इंक्वायरी की बटन पे क्लिक कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे मैं इंक्वायरी के बटन पे क्लिक करूँगा तो मैंने मई दो हज़ार बीस में भी वो ख़रीद, अप्रैल में दो हज़ार बीस में ख़रीदा था और आज छब्बीस अक्टूबर को ख़रीदा है। दोनों की डिटेल आ गई। मैंने छब्बीस अक्टूबर वाले पे क्लिक किया तो ये सारी डिटेल आ गई कि मेरा किस अकाउंट से पैसा कटा है और मेरा किस तारीख को मेरी ये रिक्वेस्ट क्रिएट हुई है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये शेयर खान का मेरा डीमैट जो अकाउंट है मैंने वो आपके सामने ओपन कर रखा है। अब मैं इसके अंदर देख सकता हूँ कि मैंने जो अप्रैल दो हज़ार बीस में जो Gold Bond ख़रीदे थे वो मुझे यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। मैं नीचे जाके पोर्टफोलियो में भी देख सकता हूँ। नीचे पोर्टफोलियो का ऑप्शन आता है, डिटेल पोर्टफोलियो में आप देख सकते हैं। इसके अंदर ये मेरा बताया गया है कि मैंने एक ग्राम का बॉन्ड ख़रीदा था, उसकी रेट क्या चल रही है। इस तरीके से आप जब भी Gold Bond ख़रीदेंगे तो दस से पंद्रह दिन के बाद आपके डीमैट अकाउंट में यह रिफ्लेक्ट होने लग जाएगा और इसको आप आरानी आसानी से ट्रैक कर सकते हैं और भविष्य में आप जब जाए मर्जी आए तब सेल कर सकते हैं अपने डीमैट अकाउंट के थ्रू। फ्रेंड्स, आप मेरी टीम के साथ जुड़िए, टीम Murari Garg का हिस्सा बनिए। ऊपर आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है, आप उस पर मुझे मैसेज करें। मेरे ग्रुपों के साथ जुड़ें, टेलीग्राम व्हाट्सअप ग्रुपों के साथ जुड़ें तो आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट होगा, क्योंकि मैं कुछ ना कुछ पार्ट टाइम पैसे कमाने की स्कीमें बताता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ मेरा वीडियो आप अपने व्हाट्सअप ग्रुप पे शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशंस के लिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।